हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे एक, एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है मोहित, आप देख रहे हो digitalseries। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन हमारा है, ग्रीनविच किस देश में है? तो इसके ऑप्शन है यूएसए, यूनाइटेड किंगडम, इंडिया और हॉलैंड। तो जो इसका सही आंसर है वो है यूनाइटेड किंगडम यानी कि इंग्लैंड। दूसरा क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था? तो जो इसका सही आंसर, जो इसके ऑप्शन है वो है लाला लाजपत राय, लोकमान्य तिलक, महात्मा गांधी और भगत सिंह। तो जो इसका सही आंसर है वो है लोकमान्य तिलक। गंगा नदी, गंगा नदी किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो जो इस, जो इसके ऑप्शन है वो है उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और उत्तराखंड। तो इसमें से अगर आप, आपने हरियाणा को, हरियाणा को सही बताया है तो यही इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार है, ओली किस जनपद में है? तो इसके ऑप्शन है पौड़ी, चमोली, उत्तरकाशी और देहरादून। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, चमोली। चलते हैं पांचों क्वेश्चन की ओर। तो पांचों क्वेश्चन हमारा है, पापी का स्त्रीलिंग होगा। तो जो पापी का, जो पापी का स्त्रीलिंग होगा उसके ऑप्शन है ए, ए पापिन, मूर्ख, कलोटा या पापियाँ। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पापिन। चलते हैं छठवें नंबर, छठवें क्वेश्चन की ओर। तो जो छठवां क्वेश्चन है हमारा वो है, मरकट किसका पर्यायवाची है? तो इसके ऑप्शन है गज यानी कि हाथी, बिल्ली, शेर या बंदर। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, बंदर। अब आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सात, नंदा देवी शिखर कहाँ है? तो जो इसके ऑप्शन है उत्तराखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर आठ, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो जो इसका सही आंसर है वो है चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। ऑप्शन है सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, इंदिरा गांधी या विजय लक्ष्मी अली। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number B, Annie Besant. Question number दस है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है, तो आपने इसी पे इसी को टिक करना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। तो ये है मैं का बहुवचन है, यानी कि आपको मैं का बहुवचन बताना है। तो इसके ऑप्शन है दोनों, हमको, सब या हम। अगर आपने ऑप्शन नंबर डी यानी कि हम पर टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। कथकली किस प्रदेश का नृत्य है? तो इसमें है ऑप्शन कर्नाटक, केरल, उत्तराखंड या आंध्र प्रदेश। तो अगर आपने option number B Kerala, Kerala को चूज़ किया है तो आपका आंसर बिल्कुल सही है।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, एसआई की फुल फॉर्म है। तो जो एसआई की फुल फॉर्म है वो आपको पता है, sub inspector, option number C इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो इसके ऑप्शन है दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, राजा राम मोहन राय और भीमराव अंबेडकर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, राजा राम मोहन राय। और दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती ने किया था आर्य समाज की, आर्य समाज की स्थापना की थी दयानंद सरस्वती ने। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा है, उत्तराखंड राज्य अस्तित्व में कब आया था? तो इसके ऑप्शन है एक नवंबर दो हज़ार पाँच, एक फरवरी दो हज़ार छः, एक जनवरी दो हज़ार सात और आठ नवंबर दो हज़ार आठ। तो जो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक जनवरी दो हज़ार सात। अब हमारा है क्वेश्चन नंबर सोलह, उत्तराखंड राज्य में राज्य राज्यसभा में कितने सीटें हैं? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, तीन सीटें हैं राज्यसभा की। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, उत्तराखंड भारत का कौन सा राज्य है? तो यानी कि ये कौन सा राज्य बना था? तो ये है इसके ऑप्शन है ग्यारहवां, बाईसवां, सत्ताईसवां या तीसवां। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सत्ताईसवां राज्य है। अगला क्वेश्चन है हमारा अट्ठारह, गढ़देश सेवा संघ का गठन किसने किया था? तो इसके ऑप्शन है बद्रीदत्त पांडे, श्रीदेव सुमन, रामपाल या गोपीचंद। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number B, Shridev Suman. Question number उन्नीस है, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? तो टिहरी राज्य पूछा है तो टिहरी टिहरी राज्य का वो पूछा है तो ये है इसका जो सही आंसर है वो भी वो टिहरी ही होगा। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। उत्तराखंड का प्रथम परमवीर चक्र प्राप्तकर्ता कौन था? तो जो इसका सही आंसर है वो है major Somnath Sharma. Question number इक्कीस, थांगला दर्रा किस जनपद में स्थित है? तो इसके ऑप्शन है अल्मोड़ा, उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, उत्तरकाशी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, चमोली जनपद का कौन सा दर्रा चीन को जोड़ता है? तो इसके ऑप्शन है भुलिंग बालचा, ट्रेल, माणा या लिपुलेख। तो जिसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि माणा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। उत्तराखंड में निम्न में से किस स्थान पर स्कीइंग महोत्सव मनाया जाता है? तो इसके ऑप्शन है औली, देहरादून, हरिद्वार और ऋषिकेश। तो जो इसका सही आंसर है वह है वो है औली। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर। विकास पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो जो इसका सही आंसर है वो है Narayan Dutt Tiwari, option number B. चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की ओर। क्रांतिवार नामक गुप्त संगठन किसने बनाया था? तो जो इसका सही आंसर है वो है option number B, Kalu Mehra ने।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर। कबीरदास की भाषा थी, तो इसके ऑप्शन है सदुकड़ी, वज्र, कन्नौजी या खड़ी बोली। तो जो इसका सही आंसर है वो है सदुकड़ी, ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर। शिवा बावनी के रचनाकार कौन है? तो इनमें चार ऑप्शन में से पद्माकर, भूषण, तुलसीदास या केशवदास। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, भूषण इसके रचनाकार है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की ओर। हार की जीत कहानी के रचनाकार कौन है? तो जो इसके ऑप्शन है सुदर्शन, कमलेश्वर, रांगे राघव या केशवदास। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number A Sudarshan. Question number उनतीस है, आँसू के रचनाकार हैं। तो इसमें ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, कमलेश्वर, सुमित्रानंदन पंत या केशवदास। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number A Jaishankar Prasad. चलते हैं क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए कबीर। अब चलते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर इकतीस स्टार्ट है। रामचरितमानस की भाषा क्या थी? तो जिसका सही आंसर है वो है अवधी, क्योंकि रामचरितमानस आपको पता है अवधी भाई अवधी भाषा में लिखी गई है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर। रामचरितमानस में कितने कांड है? तो इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए पाँच, आठ, छः या सात। तो इसमें कितने कांड है आपको पता है ऑप्शन नंबर डी यानी कि सात कांड है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, हिंदी का आदि कवि किसे कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन है स्वयंभू, सरप्पा, रहमान और कबीर। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए स्वयंभू। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। हिंदी गद्य हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो इसके ऑप्शन है प्रताप नारायण मिश्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र, रहमान और बालकृष्ण भट्ट। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number B Bharatendu Harishchandra. चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की ओर। प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? तो इसके ऑप्शन है मंगलसूत्र, गबन, रंगभूमि और सेवा सदन। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए मंगलसूत्र। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। अशोक के फूल के रच, रचनाकार कौन है? तो इसके ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी, कुबेरनाथ राय, गुबाल राय या कबीर। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number A Hazari Prasad Dwivedi. अब एक क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सखी वे मुझसे कहकर जाते, प्रस्तुत पंक्ति के लेखक कौन है? तो जो इसका सही आंसर है वो है मैथिली शरण गुप्त।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस स्टार्ट है, विश्वामित्र का सही संधि विच्छेद है। तो इसका सही संधि विच्छेद है विश्वधन अमित्र, विश्व विश्व प्लस मित्र, विश्व प्लस मित्र, विश्व प्लस मित्र। तो जिसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, विश्व प्लस अमित्र। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, प्रतिकूल में कौन सा उपसर्ग है? तो प्रतिकूल में आपको पता है कि इसके आगे क्या लगा है, प्रति। तो आपको पता है उपसर्ग जो वो होता है जो आगे लगता है और प्रत्यय वो होता है जो पीछे लगता है। तो इसमें जो उपसर्ग पूछा है तो इसका उपसर्ग कौन है, ऑप्शन नंबर सी, प्रति। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर। दस मुख में कौन सा समास है? तो इसमें दस मुख, तो इसमें है बहुव्रीहि समास, क्योंकि इसमें तीसरे तीसरे चीज का बोध हो रहा है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की ओर। दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? तो इसके ऑप्शन है संधि, अव्यय, समास या छंद। तो जो इसका सही आंसर है वो है समास, ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस की ओर। कन्यादान में कौन सा समास है? तो कन्यादान में आपको पता है ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष समास है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, सेना का पर्यायवाची शब्द है। तो इसके ऑप्शन है अनिक, सैनिक, अरि या अतनु। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए अनिक। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चवालीस की ओर। तरनी का पर्यायवाची शब्द है नाम, युवती, सूर्य या नदी। तो जो इसका सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी सूर्य। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की ओर। अमृत का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो नहीं पूछा है, अमीय ये भी, अमीय ये भी है, सुधा ये भी है, पीयूष ये भी है। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी रसाल। रसाल किसका है? रसाल है हमारा आम का। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस की ओर। अति का विपरीतार्थक शब्द है, या विपरीतार्थक यानी कि इसका उल्टा। तो जो इसका ऑप्शन है वो है न्यून, अल्प, कम या नगण्य। तो अति यानी कि बहुत ज़्यादा, और इसका सही सही जो शब्द होगा वो है ऑप्शन नंबर, वो है ऑप्शन नंबर बी अल्प। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की ओर। समय की दृष्टि से अनुकूल, इसको आपने एक शब्द देना है कि ये शब्द क्या हो सकता है। तो जो इसका सही आंसर है वो है समया अनुकूल, यानी कि समय के अनुकूल। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की ओर। इसको भी ये ये भी वही वैसे ही क्वेश्चन है, इसमें भी आपने एक शब्द एक शब्द में इसका उत्तर देना है। तो यह है जहाँ पहुँचा ना जा सके, दुर्गम, अगम, अधिगम या सुगम। तो जहाँ पहुँचा ना जा सके यानी कि अगम।
चलते हैं आज का लास्ट, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, सत्य और अहिंसा डैश संबंध है। तो सत्य और अहिंसा का कैसा संबंध है? इसके ऑप्शन है भीषण, विकट, घनिष्ठ या निकट। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, इनका घनिष्ठ संबंध है। चलते हैं आज का लास्ट लास्ट क्वेश्चन, पचासवां क्वेश्चन है, उसने परिश्रम तो किया किंतु सफलता नहीं मिली, इसमें कौन सा वाक्य है? तो इसके इसके ऑप्शन है संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य, मिश्रित वाक्य, इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त वाक्य।